दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए टी फोर टेक वीडियो और दवाईए फ्रेश बेल आइकन को फूर लेटेस्ट नोटिपिकेशन तो हेलो दोस्त कैसे हैं आप लोग आपका स्वागत है मेरे यूटूब चैनल में जिसका नाम है टी फोर टेक वीडियो तो हेलो गाइस आप लोग जानते ही है कि लोग डाओन में तरह तरह की अफ़ाई फैल रही है तो इसी अफ़ाउं में एक ये भी UFIA की lockdown बढ़ने वाला है तो guys please comment कीजिए और ये बताइए क्या lockdown तीन महीं को हटेगा या मोदे जी भासन देगे से 30 महीं तक और बढ़ा देंगे तो please comment में guys तो चलिए guys हमारे tech news यहां से start होती है और जो पहले tech news है guys वो आती है है हैं से निकल कर Pentagon की तरफ से यहां पर US Pentagon ने guys दावा किया है कि उन्होंने UFO देखा है आपको गता दे guys की जो US की Pentagon ने guys वो बहुत बड़ी organization है जो उन्होंने officially ये photo release किया है जो कि एक UFO का है कि आप लोग guys UFO में believe करते हैं अगर हां तो please comment कीजिए और मज़े बताइए और guys यहां पर जो दूसरा अपडेट निकल गया आता है वो है RGC2 एप से lockdown में guys RGC2 एप ने downloading की सारी हदे पार कर दी है यहां पर इसकी downloading अब 75 million हो चुकि है जो की साड़े 7 करोड के लगवग है guys इसने सारे world record तोड़ दी है so please guys download the RGC2 एप क्योंकि guys यह आपको Corona से हर तरह की अपडेट देगा तो चलिए guys आगे चलते हैं यहां पर जो तीसरा अपडेट निकल लगाता है वो guys PUBG Mobile की तरफ से यहां पर PUBG ने announce कर दिया है कि वो अपना 0.18.0 version release करने वाले हैं जो कि guys में 7th को release होगा इस अपडेट में guys आपको मेरावर 2.0 का मैप मिलेगा बहुत सारे स्क्रेमल मोड मिलेंगे और guys नहीं नहीं कारे भी मिलेंगे जो कि इस मोड को और अपडेट को बहुत ही रुमांचक बना देगी चलिए देखते हैं guys यह अपडेट कैसा होने वाला है प्लिस कमेंट में जाईए और मेरे को यह बताईए कि क्या आप इसको में 7 को जोरू डाउनलोड करेंगे या नहीं चलिए guys आगे बढ़ते हैं और जो यहाँ पर चोथा अपडेट निकल के आता है वो guys अटल की तरफ से अटल ने guys अपने 1 बिलियन डॉलर इन्वेस्ट किया है guys नोकिया के साथ में अपने 4G नेटवर्क को एक्सपैंस करने के लिए जो की बहुत बड़ी रकम है guys यह करीब 7000 क्रोड के आसपास है तो चलिए guys आगे बढ़ते हैं 10,000 के लगबग आते तो guys ही बहुत इंट्रेस्टिंग होते और guys यहाँ बे जो स्टट अपडेट निकल का आता है वो Xiaomi की तरफ है Xiaomi ने guys अपने प्रिपेड ओडर लेने चालू कर दिये हैं जो की आपको लोगडाउन के बाद ही मिल पाएंगे guys मेरा खुद का ओडर है जो लोगडाउन के बेदे से नहीं मिल पा रहा है so guys so समझ के ओडर करिएगा वनना लोगडाउन के बाद ही ओडर करिएगा guys जो हाँ पर 7 अपडेट निकल का आता है हो Xiaomi की तरफ से Xiaomi अपना Redmi Note 9 इंडिया में लाँच करने वाला है जो कि GAT प्रोसेसर पर होगा guys यह बहुत ही अच्छा प्रोसेसर माने जा रहा है guys guys जो हाँ पर 8 अपडेट निकल का आता है वो भी Xiaomi की तरफ से Xiaomi अपनी Redmi Note 9 इंडिया में लाँच करने जा रहा है जो कि पहली बार इंडिया में लाँच होगा guys जहां पर जो अक्रेट निकल का आता है वो भी Xiaomi की तरफ से Xiaomi अपना Redmi की 30 Pro इंडिया में लाँच करने जा रहा है guys जो कि Snapdragon 865 पर होगा और guys यह सबसे पाइफुल प्रोसेसर है पूरे वर्ल्ड में और इस पॉन में आपको पॉप उप कैमरा और इन डिश्पले फिंगर्पेंट भी मिल जाता है तो बस guys आज की Tech News में इतना ही अगर guys आपको Redmi के 30 Pro पेलक से वीडियो चाहिए तो प्लीज guys मुझे कमेंट कीजिए मैं आपको इस पेलक से वीडियो बना के दूँगा तो guys आज की वीडियो में इतना ही जाइंडुस्तान जाबरत